वेल्कम टूजीके करें रफ्रेंस पॉइंट फेंज आई होप आप लोग अच्छे होंगे तो साइंस के लिए बहुत ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे लरकों का इसर साइंस के लिए कुछ बताए कुछ बताए क्या किया जाए मैं एक बार बताए हूं एक बार और बताना है जिसमें आपको साइंस यहां से छे कोश्चन कम से कम पास से छे कोश्चन फिजिक्स से आएंगे तोटल छे कोश्चन इन दोनों से मिला कि आएंगे छे से पाच कोश्चन इधर से आएंगे साथ कोश्चन इधर से आएंगे सम्थिंग रेशियो ऐसा ही राएगा तो देखा हो तो एक पर मैं revise बता दू क्या का मैं करा दिया हूं इस classes के लिए physics के लिए मैं क्या करा हूं 15 concept classes करा चुका हूं फिजिक्स के ऊपर दो तीन concept class आना अभी बाकी है तो यह पंदर concept class है ठीक है देन इसका 500 जो लूसेंट का मैं सिरी चला रहा हूं उसका भी लगबग अरहाई सो कोस्टन्स करा दिया हूं तो तो तोटल दिखे यहां पड़ी मेरा स्ट्राटेजी कितना बनिया है आप लोगों को बता देना चाहूंगा यही आप एक अच्छे इस्टुएंट से तो आपको पता चलेगा म यह 500 कोस्टन्स हुए दिन और क्या है टेस्ट जो डेली चलता है वो टेस्ट में भी कोस्टन जो साइन्स के होते हैं वो भी इंपोर्टेंट कोस्टन ही रहते हैं अभी तक आई तिंग मैंने अरहाई सो टेस्ट कोस्टन्स में करा दिया है तो तो तोटल मैंने यहां 500 प्लस तो दो सो पचास तो साथ सो पचास physics का questions यहनी समझे करवा दूंगा आगे और आने ओले 5 दिन तक यह खतम हो जाएगा अरहाईसो यहां complete है यहां भी अरहाईसो complete है बस अरहाईसो और अना बाकी है तो यह मैंने physics का कितना करा दिया आप लोगों को देख सकते हैं 750 questions MCQ form में आप लोगों को कराया है जिससे आप लोग exams में करते समय कोई confusion ना हो option के साथ करने से थोड़ा better feel होता है तो यह रहा physics का मैंने बताया आप लोगों को physics में और आने वाला क्या है यह भी बताते चलो तो physics में मैं सोचा हूँ कुछ one liner question दे दूँ 500 one liner क्योंकि उतना typing करना अभी संभाव नहीं है कि MCQ form में typing किया जाए तो one liner form में typing कर दूँगा तो 500 और रहेगा तो total questions कितना हो गए वहाँ पर 750 plus 500 तो यहां हो गया कितना 75, 1250 question physics का मैं done करवाने वाला हूँ देन आता है बायो बायो का तो मैं कोई concept class नहीं करा रहा हूँ तो बायो कैसे होगा बायो दो तिन question के लिए concept class ज़रूरी नहीं है बायो का मैं 700 MCQ form में questions कराने वाला हूँ कितना 700 यह मेरा target है 700 MCQ यदि आप कर लेते हैं तो बायो का इतना अच्छा command हो जागा आपको आप खुद भी नहीं समझ सकते देन chemistry, chemistry बहुत hard लगता है आप लोगों को तो chemistry का दो concept class दूँगा और उसका भी 500 MCQ करा दूँगा MCQ form में तो आप लोगों का टोटल में एक science का जो average लेकर चारा हूँ देखिए 1200 question यहाँ पड़ी हुआ 700 यहाँ पड़ी होगा 127,900 और 925,200 questions को मैं cover करने वाला हूँ 2400 में आपको जायस ज्यादा कुछो questions रहेंगे 705,200,700 questions जो MCQ form में हो जाएगा 700 questions को MCQ form में और बाकी 7800 जो रहेगा उसको one liner के form में करवा दूँगा आप लोगों को बट आप लोग यदि इस questions को एक बार करके छोड़ देंगे तो यह questions आप भूल जाएंगे 100% भूल जाएंगे आपको करना क्या है अभी एक बार जैसे classes आता है देख लिजिए फिर आपको जब time मिले थोड़ा थोड़ा करके पीछे से classes को revise करना चालू करे मतलब आपको यह questions एक बार नहीं एकजाम तक यह questions आपको तीन बार करना है एक बार में कोई चीज नहीं होता है यह आपको एकजाम तक तीन बार यह questions को repeat करना है concept class तो एक दो बार देखिए concept class आपके दिमाग में आ जाएगा बट यह questions को भी command में लाना होगा इतने questions करा दे रहा हूँ तो आपका जो फर्ज है कि इसको revise करना कम से कम एकजाम तक तीन बार इसको revise कर लेना है आप लोगों को तो आप लोगों का science में इतना अच्छा मैं command बोल रहा हूँ science यदि आप normal भी अच्छे normal यदि तीन बार revise कर करके जाते है questions को तो बारा से तेरा question science में रहेगा ज़ि कोई normal भी student है ज़ि वो सिब अच्छे से hard working करके इतने questions को दो से तीन बार पढ़ लिया तो उसका marks भी यहाँ 10 आने वाला है और जो अच्छे students है जो marks gain कर सकते हैं वो तो बारा भी कर सकते हैं तेरा आगा तो तेरा भी हीट कर सकते हैं क्योंकि वो लोग का preparation strategy थो चेंज रहता है वो तीन के जगा पाच बार कर लेंगे practice यह मैं जानता हूं बट जो normal student है तीन बार भी करेगा तो उसका 10 marks सीवर है science में बट आपको करना होगा preparation आप classes मिस कर रहें मैं बहुत लोगों को देख रहा हूं classes मिस कर रहें ठीक है आप concept class का notes बना रहें अच्छा बात है पर साथ में जो सूबा का test आ रहा है सूबा का test क्यों नहीं दे रहें सूबा मेरा test देने का एक motive है क्या है motive पता है मैं टेस्ट आ मतलब नीर खुलते हुए पता चलना चाहिए कि हाँ अभी हम कौन से मिशन पर है अभी हम नेवी MR के मिशन पर है यह एक मिशन समझी अपना तो यह मिशन के लिए सूबा से उठके सूबा उठके वह 25 questions को देखिए आपका दिमाग खुल जागा कुछ सूबा सूबा जो सीख मतलब आपकी वीडियो को जब देखता हूं तो मुझे सुबा सुबा यह पता चलता है कि हाँ में मुझे को नेवी मारो पर देना है मतलब दिन बर मोटिवेट होने का एक मौका आप सुबा सूबा दे देते हैं तो आप लोग हुए सुबा जब नोटिफिकेशन जा रहा है वीडियो का देख लीजिए वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं जाएगा तब भी चैनल पर आके देखिए डेली पाइच बज़े क्लासेस होता है यदि जदी मैं स्वस्थ हो तो क्लासेस आता ही रहेगा तो आप लोग इतना फोकस करें मैं आप लोगों को पूरे बता दिया और साइन्स कॉंसेट क्लास जो करा रहा है साइन्स कॉंसेट क्लास को जरूर करें साइन्स कॉंसेट क्लास ये बहुत इंपोर्टेंट रोल निभाने वाला है आप कोई भी टीचर्स देखिए, हो सकता है उनके 1.5 लेक सस्क्राइबर है, बट वो कौन से क्लास नहीं कराते हैं, डायरेक्ट वो साइन्स के कोश्चन्स करवाते हैं, वो भी 15 कोश्चन्स करके करवाते हैं, मतलब एकजाम्स तक यदि यदि वो जायस जदा कितने कोश्चन करवाएं, समझे 40 दिन करवाएंगे, तो एक, मतलब 600 कोश्चन्स ही आपको करवा पाएंगे, वो मतलब एक औपचारिक रूप में आपको पढ़ा रहे हैं, वो मतलब सीरियस नहीं है, इतना मैं बता चाहरा है, 15 कोश्चन्स से कुछ नहीं होने वाला, 15 कोश्चन्स से इसलिए बस इसी पर रही है, आप लोग अच्छे से पढ़िए, कौनसेप क्लास को देखिए, टेस्ट दिजिए, एक्टीब रहिए, जी के क्लासेस होता है, उसको देखिए, कितने लंबा क्लासेस होता है, कोई क्लासेस मेरा 20 मिनर से अधिक जाता नहीं है, जब तक वो प् क्यों, क्योंकि आपको भी दिकत होगी उतने बड़े क्लासेस देखने में, मुझे भी होगे, छोटा क्लासेस रहता है, तो आप रिवाइस भी जल्दी से कर लेते हैं, बस यही एक मोटिब है, तो आप थोड़ा साइंस में अच्छा से पढ़े, जो मैं करवार रहा हूं, वो करे, क्लासेस जरूर करे, डेली साइंस का टेस्ट एंड जीके का टेस्ट जरूर दे, पॉप 500 लूसें जरूर करे, फिर वन लाइनर आएगा जीके साइंस का उसका जरूर करे, यह सब क्लासेस करते करते, आपका कमांड इतना अच्छा हो जाएगा, कि एक्जाम जाने के पहले तक आपका science में इतना अच्छा ये normal student भी आप है यदि कम पढ़ते भी हैं तो आपका science में command काफी अच्छा हो जाने वाला है देखिए दूसरे के तरह मैं नहीं कराता कि time waste कुछ नहीं direct questions कराता हूं जो आपके एक्जान्स में आने वाले हैं only focus आपके study पे करवाना चाहता हूं इसलिए जो मैंने science का ये रामबन बताया वह हिसाब से आपके जिए मैं अभी तक 10-12 chapters physics का करवा चुका हूं कोई youtuber को देखिए वह आपको direct questions ही करवाता है यदि आप देखना है देख से कुछ होने वाला है नहीं जैदि आपको science clear करना है तब तक के लिए जाइन फेन नेक्स वीडियो में आपसे मिलेंगे